हेलो बुल, स्वागत आपका Future Bulls में। आज 13 फरवरी को nykaa ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पब्लिश कर दिए हैं, तो चलिए चलते हैं कंपनी के कंसोलिडेट रिजल्ट की तरफ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हम आ चुके कंसोलिडेटेड रिजल्ट पे। सारे फिगर्स को रुपीज़ इन मिलियंस में दिया गया, हम आपको रुपीज़ इन करोड़ में कन्वर्ट करके बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी की इनकम के बारे में। तो इस क्वार्टर में जो कंपनी ने इनकम किया है वो है 1468 करोड़ की। यही इनकम कंपनी ने पिछले क्वार्टर में 1237 करोड़ की की थी, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसके इनकम में ग्रोथ देखी गई है। ईयरली बात करें तो ईयरली में भी कंपनी ने ग्रोथ दिखाई दे रही है, 1104 करोड़ की इनकम की थी कंपनी ने पिछले साल, जो कि अब बढ़कर 1468 करोड़ की की है। यानी क्वार्टरली और ईयरली दोनों में ही ग्रोथ दिखाई दे रही है इनकम में। इसके एक्सपेंस की तरफ आ जाते हैं तो इस क्वार्टर का जो एक्सपेंस निकला वो 1455 करोड़ का किया है, जो कि पिछले क्वार्टर में 1228 करोड़ का किया था और पिछले ईयर में 1067 करोड़ का। यानी ईयरली मुझे इसके एक्सपेंस ज़रूर बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। अब हो सकता है इसका असर इसके प्रॉफिट पे ज़रूर पड़े। Net profit for the period पे आने के बाद हमें यहाँ इसके प्रॉफिट दिख जाते हैं, जो कि इस क्वार्टर का जो प्रॉफिट निकल के आया वो है एट करोड़ फोर्टी लाख का। यही कंपनी ने पिछले क्वार्टर में फाइव करोड़ टेन लाख का किया था, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दी है कंपनी के प्रॉफिट में। और ईयरली बात करें तो कंपनी ने पिछले साल 29 करोड़ का प्रॉफिट किया था, जो कि अब घटकर, जी हाँ घटकर आधे से भी आधा हो चुका है, यानी 8 करोड़ का हो चुका है। तो 29 करोड़ का प्रॉफिट घटकर हो चुका है 8 करोड़ का। ईपीएस पे भी अगर नज़र डालोगे तो ईपीएस पे भी आपको साफ-साफ पता चल जाएगा, जो कि इस क्वार्टर का जो ईपीएस निकला वो 0.03 का है। ईपीएस कुछ ज़्यादा ही लो होता हुआ दिखाई दिया है कंपनी का, जो कि पिछले क्वार्टर में 0.01 का था, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर हल्की सी पॉजिटिविटी देखी गई है इसके ईपीएस पे। पर अगर आप ईयरली देखोगे तो अच्छी खासी गिरावट देखी गई है कंपनी के ईपीएस पे। पिछले साल में कंपनी का ईपीएस 0.10 का था, जो कि अब घटकर इस क्वार्टर में 0.03 का हो चुका है। तो आपको पता नहीं रिजल्ट कैसे लगे होंगे, पर मैं अपना बता देता हूँ कि जैसे कि आप इसके बिज़नेस की बात करें तो कॉस्मेटिक में ये ब्रांड नंबर वन है। लेडीज़ में भी अगर कोई रिकमेंड करता है तो वो nykaa का ही कॉस्मेटिक रिकमेंड करता है। तो मेरे ख्याल से कंपनी का बिज़नेस बहुत बढ़िया है, नंबर वन बिज़नेस है। अब आ जाते हैं हम इसके रिज़ल्ट की तरफ। तो रिज़ल्ट मुझे लग रहा है कि रिज़ल्ट भी अभी कंपनी के जो आने चाहिए थे उस तरीके से नहीं आए। लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम सोचें किसी स्टॉक को इन्वेस्ट करने के लिए तो उस तरीके से ईयरली बेसिस पे उतने अच्छे नंबर नहीं निकल के आए अभी कंपनी के।
भले ही इसने रेवेन्यू अच्छा किया हो, पर अभी तक कंपनी अपना एक्सपेंस मैनेज नहीं कर पा रही। एक्सपेंस कंपनी का बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जो कि इस कंपनी के इन्वेस्टर यानी शेयर होल्डर के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होगा। आप खुद ही देख सकते हो इसकी वजह से इसके प्रॉफिट बहुत ज़्यादा घटते हुए दिखाई दिए। अब हम बात करें कि ये कंपनी का जो शेयर है वो अपने ऑल टाइम हाई से सत्तर परसेंट नीचे अभी ट्रेड कर रहा है। तो इनवे अभी इसमें इन्वेस्टर क्या करे? तो मेरा तो यही कहना होगा कि अभी जो ये कंपनी का बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशन चल रहा है, जिस तरीके से कंपनी ने अपने इनकम दिखाया उस तरीके का एक भी परसेंट ऐसा नहीं है कि कंपनी ने इतने एक परसेंट भी अच्छा रिजल्ट दिखाया हो। प्रॉफिट उसका अच्छा बिल्कुल भी नहीं निकल के आया जिस तरीके से कंपनी ने रेवेन्यू किया। तो मेरा तो यही कहना है कि ऐसी हाई वैल्यूएशन कंपनी से आप ज़रूर दूर रहे। कभी ऐसी इतने हाई वैल्यूएशन पे इन्वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे कंपनी कितना भी अच्छा बिजनेस कर दी हो। तो आप उन कंपनियों में इन्वेस्ट करें जो एक चीप वैल्यूएशन या एक ठीक ठाक वैल्यूएशन पर मिल रही हो। अगर आपको ऐसे स्टॉक्स ढूंढने तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप ज़रूर उसको लाइक कर दीजिए। हम अपने चैनल पे ऐसे ऐसे कंपनीज को मतलब एनालिसिस करके बताएंगे जो कि बहुत अच्छे रेट पे मिलती है और बहुत अच्छा उसका बिजनेस भी है और अच्छे वैल्यूएशन भी है। तो इस रिज़ल्ट की बात करें तो रिज़ल्ट भी ठीक ठाक था। अब देखते हैं कि कल इसका रिएक्शन शेयर का क्या रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले रिज़ल्ट के साथ। Okay, bye.